लोगों के मन में ये है कि ये बहुत स्लो प्रोसेस में काम करता है, मतलब हो सकता है हमारा जो रोग है वो और बढ़ जाए जब तक आयुर्वेद इसको ठीक करने की कोशिश करे, कहीं ना कहीं इसलिए एलोपैथिक में जाते हैं।
तो जब मेरे पास पेशेंट आता है, अगर आप आधे विश्वास के साथ आए हो तो आपको आयुर्वेद असर नहीं नहीं करेगा। एक डिटर्जेंट की लाइन है ना, वो पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, लेकिन यहाँ उल्टा है, पहले विश्वास करें फिर इस्तेमाल करें। दूध में हमने पत्ती और चीनी मिला के हम जो ले रहे हैं वो हमारे शरीर के लिए विनाशकारी है। कॉफ़ी का प्रयोग जो है वो हमारे देश के लिए नहीं बना है।
तो आज की डेट में जो यूटेंसिल्स हो बन रहे हैं तो किस में खाना चाहिए व्यक्ति को आपके हिसाब से?
पहले दिन से मोटापा कम होने लग जाएगा अगर कुछ चीज़ें डेली बेसिस पे फॉलो कर ली जाए तो। दूध में मिलावट हो सकती है, घी में मिलावट हो सकती है, रोटी में, आटे में, चावल में, जो सोचो मिलावट हो सकती है, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसमें मिलावट हो ही नहीं सकती और वो किडनी के लिए अमृत है, वो है।
मैक्सिमम लोग तो आजकल जैसे डायबिटीज़ हो रही है लोगों को, बीपी हो रहा है और दवा खा ही रहे हैं, तो आयुर्वेद में परमानेंट इलाज है।
आजकल बहुत सारे यंग केसेस आते हैं, वो जिम में जाते हैं और वो प्रोटीन के डब्बे खाते हैं और डब्बों में प्रोटीन के साथ साथ, लेकिन लंबे समय उसको लेने पे किडनी को नुकसान पहुंचता है और किडनी जो है वो डैमेज होने लग जाती है। मुझे लगता है जितने भी हेल्थ इन्फ्लुएंसर्स हैं उनका सबको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, नहीं तो उन लोगों ने बहुत बढ़िया से ठान लिया है कि जो देश की आबादी है उसमें से बहुत से लोगों को यमराज के पास पहुंचाना है।
घर के लिए कुछ ऐसी आयुर्वेदिक रेमेडी बताएं जिससे वो मतलब अपने किडनी को हेल्दी रख सके और इसको अच्छे से डिटॉक्स कर सके। हेलो फ्रेंड्स, मैं विशाल तिवारी आप सभी का स्वागत करता हूं Mystic Insights podcast show by Vedic Vox में। हम हर हफ्ते आपके लिए स्पिरिचुअलिटी, हेल्थ और सोशल टॉपिक्स पर पॉडकास्ट लेकर आते हैं और आपसे यही चाहेंगे कि पॉडकास्ट को सुनने के साथ साथ आप पार्टिसिपेट करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, साथ में लाइक करें, शेयर करें और कोई भी सजेशन हो आपका तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें, क्योंकि आपका हर एक सजेशन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ज़रूरी बात और, वैदिक बॉक्स ने अपना ऐप लॉन्च कर दिया है जहां पे आप स्पिरिचुअलिटी और हेल्थ से रिलेटेड कोर्सेज एक्सेस कर सकते हैं। So to change your life, download our app Vedic Box from Play Store. नमस्कार सर, स्वागत है आपका मिस्टिक इनसाइट्स में।
नमस्कार जी।
अ, सबसे पहले तो आपको थैंक्स कहना चाहूँगा कि आपने टाइम निकाला हमारे लिए और हमारे व्यूअर्स के लिए, जिससे वो अपनी लाइफ में हेल्थ को लेके अवेयर हो सकें और कहना चाहिए कि एक हेल्दी लाइफ कैसे अचीव करना है, तो उसके डूज एंड डोंट्स भी उनको पता चल सके। तो आप यहाँ आए, उसके लिए धन्यवाद।
जी, प्लेजर इज ऑल माइन।
जी अच्छा सर, एक्चुअली क्या है कि जैसा कि आप ऑलरेडी किडनी स्पेशलिस्ट हैं और आपका पूरा ट्रीटमेंट अकॉर्डिंग टू ayurveda होता है, तो आज मैंने पूरा पॉडकास्ट कुछ इस तरह से डिज़ाइन किया है कि इसमें क्वेश्चंस ऐसे हैं कि हमारे व्यूअर्स को अगर किसी भी तरह के सिम्टम्स, प्रॉब्लम, किडनी रिलेटेड या समथिंग कुछ बॉडी इश्यूज है, तो या तो उनको सॉल्यूशन यहाँ से मिल जाएगा या इवन डायरेक्शन तो मिल ही जाएगी कि किस दिशा में आगे जाना है। तो चलिए शुरू करते हैं फिर, है ना जी।
जी।
अ, सबसे पहले तो ये आपसे पूछूंगा मैं कि ayurveda पे अपन आते हैं, तो ayurveda मुझे ये बताइए कि नो डाउट आज की डेट में हमारा भारत फिर से एक बार ayurveda की तरफ बढ़ रहा है। बीच में तो मतलब लोग काफ़ी इस चीज़ से विमुख हो गए थे, दूर जा रहे थे, लेकिन हाँ अवेयरनेस आई है। लेकिन क्या इसकी इम्पोर्टेंस भारत के सिवा और भी देशों में इतनी ही है या क्या?
देखिए, ayurveda जो है वो बढ़ रहा है, बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है।
जी।
अगर मैं अपनी बात करूं तो आज की डेट में बहुत सारे पेशेंट्स हमारे INDIA के बाहर के हैं जो ayurvedic treatment में इंटरेस्टेड हैं।
हम्म।
वो यूएस से भी हैं, यूरोप से भी हैं, इनफैक्ट मिडिल ईस्ट कंट्रीज से भी काफ़ी पेशेंट्स हैं जो ayurvedic treatment में इंटरेस्टेड हैं।
ओके।
तो ये तो बहुत तेज़ी से रिवाइव कर रहा है। बट होता क्या है, स्वामी विवेकानंद जी को भी तभी पहचान मिली थी जब उनको अमेरिका में पहचान।
हम्म।
हम क्या करते हैं, हमारी संस्कृति को भूल के हम वहाँ पे पहले जाते हैं, फिर वहाँ से हमें बताया जाता है कि ये अच्छा है जी, तब हम उसको फॉलो करने लग जाते हैं।
सही बात।
आज की डेट में अमेरिका लगा हुआ है हमारी हल्दी को पेटेंट कराने, और जिस दिन वो पेटेंट हो गई तो हल्दी इतनी आसानी से उपलब्ध नहीं हुई, क्योंकि अमेरिका ने समझ लिया इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं।
हम्म। सही।
वो एंटीबायोटिक भी है जो हमारे घर में है, वो एंटी इन्फेक्शन भी, इन्फेक्शंस का भी काम करती है, और दुनिया भर के फ़ायदे जो हल्दी के हैं वो हम कितने टाइम से उसको यूज़ करते आ रहे हैं, लेकिन हम उसे इग्नोर कर रहे थे। लेकिन जब फाल वहाँ से पता चलता है जी, यहाँ से जब गोरा आके कहता है ayurveda इज़ द बेस्ट, तो फिर यहाँ के लोग भी कहते हैं हाँ जी।
हम्म।
जैसे योगा का प्रचलन बहुत तेज़ी से बढ़ा है, एक आंकड़ों के हिसाब से पाँच हज़ार योगा टीचर जो है वो INDIA से हर साल यूके में जाते हैं, बाकी कंट्रीज़ में अलग।
सही बात। हम्म।
तो इतने बड़े स्केल पे योगा जो है वो वर्ल्ड वाइड जो है बढ़ा है। और अगर भारत को विश्व गुरु बनना है तो भारत को सॉफ्ट पावर बनना होगा।
हम्म।
सॉफ्ट पावर में ayurveda बढ़, ayurveda अपनाना होगा लोगों को, और ayurveda को आगे बढ़ के विश्व तक ले जाना होगा।
हम्म।
मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया रास्ता और बहुत बढ़िया तरीका है कि हम ayurveda को अपनाएं। अगर चाइना में जाते हैं ना, तो चाइनीज़ लोग क्या करते हैं, वो एलोपैथी में नहीं जाते पहले, उनको कोई बीमारी होती है वो चाइनीज़ ट्रीटमेंट लेते हैं।
हम्म। अच्छा जी।
हमारे यहाँ पे कोई बीमारी होती है तो पहले हम एलोपैथी में जाते हैं, वो क्या करते हैं पहले चाइनीज़ ट्रीटमेंट लेते हैं, फिर जब वो नहीं ठीक होता, नहीं कुछ समझ आता, नहीं इलाज होता, तो फिर वो केमिकल वाली दवाइयों पे जाते हैं।
हम्म।
हमारे यहाँ पे पहले केमिकल वाली दवाइयों पे जाते हैं, नहीं ठीक होता, नहीं होता, तो फिर वो आते हैं आयुर्वेदिक अपने ट्रीटमेंट के ऊपर।
जी।
लेकिन अगर उसको उल्टा कर दे, बहुत सी बार पेशेंट हमारे पास आते हैं, पंद्रह दिन दस दिन बचे होते हैं उनके पास, मरणासन स्थिति में होते हैं, कहते हैं जी डॉक्टर साहब क्या हो सकता। अब अगर इस स्टेज पे आप आ रहे हो जब डॉक्टर ने आपको बिल्कुल बोल दिया आप कुछ नहीं हो सकता तेरा, अब तू जा देख ले जो करना है, तब आके पेशेंट आयुर्वेद की शरण में आते हैं बहुत सी बार, और वही जो है वो काफ़ी देर हो चुकी होती है उस समय तक।
जी।
लेकिन अगर सही समय पर सही इलाज किया जाए तो मुझे लगता है बहुत अच्छे रिजल्ट्स नज़र आते हैं, चाहे वो कोई भी समस्या हो। अगर सही में समय सही हो, सही समय पे पेशेंट आ जाए तो रिजल्ट्स बहुत अच्छे आते हैं, चाहे वो बीपी हो, शुगर हो, किडनी की प्रॉब्लम हो, लीवर की प्रॉब्लम हो, हार्ट की प्रॉब्लम हो, जोड़ों का दर्द हो, अस्थमा हो।
हम्म।
हम आयुर्वेद से दूर होते चले जा रहे हैं।
लेकिन सर जैसे आपने कहा कि चाइनीज़ पहले अपनी मतलब मेडिसिन को फॉलो करते हैं फिर जाके एलोपैथिक में जाते हैं, लेकिन यहाँ पे भी जो आपने बताया कि यहाँ पे लोग आयुर्वेद की तरफ पहले नहीं जाते, तो लेकिन कहीं ना कहीं आपको ये नहीं लगता कि लोगों के मन में ये है कि ये बहुत स्लो प्रोसेस में काम करता है, ये जल्दी मतलब हो सकता है हमारा जो रोग है वो और बढ़ जाए जब तक आयुर्वेद इसको ठीक करने की कोशिश करे, कहीं ना कहीं इसलिए एलोपैथिक में जाते हैं।
आप बिल्कुल ठीक कह रहे हो कि लोगों के मन में धारणा है कि आयुर्वेद जो है वो स्लो काम करता है, लेकिन मैं आपसे पूछता हूँ, मुझे एक आप बीमारी का नाम बता दो जो आपकी केमिकल वाली दवाइयों से ठीक होती हो।
जी। हम्म।
क्या बीपी ठीक होता है केमिकल दवाइयों से?
कंट्रोल होता है।
क्या शुगर ठीक होती है केमिकल दवाइयों से? क्या थायराइड ठीक होता है केमिकल दवाइयों से? या क्या कोई और आप एक्स वाई जेड जो बीमारी का दिमाग में ध्यान आ रहा हो वो सोच लो, लीवर की हो, किडनी की हो, हार्ट की हो, स्किन की हो, या कोई ऐसी दवा जो ठीक होती हो, जो आपकी बीमारी कंट्रोल हो रही है, कंट्रोल हो जाती है बीमारी और दवाइयाँ चलती रहती हैं, मेंटेन होती रहती है बीमारी।
हम्म। जी।
उसके बाद क्या होता है, उसके बाद वो फिर धीरे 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 करके डोजेज बढ़ाई जाती है। शुगर का पेशेंट है, उसका पेशेंट का पता चलेगा कि शुगर जो है उसको पहले जो थी वो दवाई चल रही थी उसकी एक गोली, फिर दो गोली, फिर धीरे धीरे वो बढ़ती जा रही है।
हम्म।
फिर एक दो साल बाद पता चलता है इंसुलिन शुरू हो गया, फिर इंसुलिन एक बार ले रहे थे, फिर दो बार आ गया, फिर तीन बार आ गया, फिर साल दो साल तीन साल ऐसे चलता, फिर धीरे धीरे पता चलता है किडनी में इफेक्ट आ गया या लीवर में आ गया, ब्रेन में आ गया, हार्ट में आ गया।
हम्म। हम्म।
ये रेगुलर प्रक्रिया है। स्लो और फास्ट की बात तो कंपैरिजन कैसे कर सकते हैं जब एक चीज़ आपकी मेंटेन हो रही है। अगर कोई बहुत इमरजेंसी है, अगर कोई इस तरह की दिक्कत है जहाँ पे पेशेंट को बिल्कुल अर्जेंट और इमरजेंसी ट्रीटमेंट चाहिए तो अलग बात है, लेकिन बॉडी को मेंटेन कर लिया अब आपने, लेकिन आपकी बीमारी जड़ से ठीक नहीं हुई।
हम्म। समझ गए।
बीपी को जड़ से ठीक करना है, शुगर को जड़ से ठीक करना है, अगर लीवर को जड़ से ठीक करना है तो आयुर्वेद में जड़ से इलाज होता है।
ये बात तो आप सही कह रहे हैं, इसमें जड़ से इलाज होता है, जबकि एलोपैथिक वाले कहते हैं कि इसका तो कोई ट्रीटमेंट नहीं है, एक बार दवा चालू हुई तो फिर तो आपको लाइफ टाइम खाना है, जैसे डायबिटीज़ की हो गई, बीपी की हो गई, ये चीज़ें। लेकिन आप जिस तरह से बता रहे हैं तो ठीक है, नो डाउट, मैं भी मतलब कई मैंने भी मतलब आयुर्वेद से रिलेटेड शास्त्र पढ़े हैं और मैं हिंदुज़म की बुक्स पढ़ता रहता हूँ तो मुझे इसकी ताकत पता है, लेकिन मैं फिर भी चाहूँगा कि व्यूअर्स के लिए आप ये ज़रूर बताएं कि आयुर्वेद की स्ट्रेंथ क्या है और लिमिटेशन क्या है, ये आप बताएं।
आपने बहुत अच्छी बात कही, हिंदुज़म की बात करी आपने, तो मैं आपसे एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि आयुर्वेद ही सिर्फ पूरी दुनिया की एक ऐसी पैथी है जो एक धार्मिक ग्रंथ से जुड़ा, अथर्ववेद का उपवेद बताया गया है आयुर्वेद में।
हम्म।
दुनिया में सौ से अधिक पैथी है, सौ से अधिक पैथी, लेकिन आयुर्वेद एक पैथी है जो कहती है कि आप बीमार ही ना पड़ो।
हम्म।
बाकी पैथी कहती है आप बीमार हो गए, आप आओ हम ट्रीटमेंट करेंगे।
जी।
लेकिन अगर आप आयुर्वेद को फॉलो करते हो, लेकिन अगर आप जैसे आयुर्वेद में बताया गया है सब चीज़ें उस तरीके से आहार विहार दिनचर्या परिचर्या सब चीज़ें उसी प्रकार रखते हैं तो आप बीमार ही नहीं पड़ते। पहले के ज़माने में बीमारियां ही कम होती थी, पाँच सात सौ साल पहले बीमारियां बहुत कम होती थी।
हम्म।
चरक सुश्रुत के काल में चले जाएं तो वो कहते हैं सोचना पड़ेगा बीमारियां क्या होती। आज हर दस में से नौ बंदे बीमार हैं। कलयुग के समय में कोई ना कोई गोली हर बंदा खा रहा है। तो ऐसा क्या हुआ कि हम वहां से लेके यहाँ तक आ गए कि वहाँ हम स्वस्थ थे, वहाँ हम शतायु थे, वहाँ हम सौ वर्ष के ऊपर भी जिया करते थे हमारे पूर्वज, और आज भारत में एवरेज एज जो है वो साठ वर्ष पैंसठ वर्ष हो गई है।
हम्म।
किसी को हार्ट की समस्या, किसी को लीवर की समस्या, किडनी, किसी को किडनी की समस्या।
हम्म।
तो ये सारी जड़ जो है वो यही है कि हमने आयुर्वेद का पालन कम कर दिया। आयुर्वेद जैसे हिंदुइज्म जो है वो एक जीवन जीने का तरीका भी है,
हम्म।
आयुर्वेद उसका जीवन जीने का तरीका ऐसे है कि वो बीमार ना पड़ो आप, बीमारी के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्वास्थ्य के पॉइंट ऑफ व्यू से, हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से है वो। तो अगर आप आयुर्वेद को फॉलो कर लोगे तो आपको गोली खाने नहीं जाना पड़ेगा।
हम्म।
बहुत से लोगों को विश्वास नहीं होता। तो जब मेरे पास पेशेंट आता है, अगर आप आधे विश्वास के साथ आए हो तो आपको आयुर्वेद असर नहीं नहीं करेगा। एक डिटर्जेंट की लाइन है ना, वो पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें, लेकिन यहाँ उल्टा है, पहले विश्वास करें फिर इस्तेमाल करें।
हम्म। हम्म।
आप जब आप पत्थर की पूजा करते हैं तभी वो मूर्ति बनती है।
हम्म।
विश्वास बहुत बड़ी चीज़ है।
सही है। अच्छा, जैसे हेल्दी लाइफ के लिए कहा जाता है कि व्यक्ति को अपने मतलब फैट पे बहुत ध्यान देना चाहिए, है ना? सबसे मतलब सबसे ज़्यादा बीमारी पेट से ही होती है। और हमारे यहाँ एक बल्कि रिपोर्ट में इवन डीएनए में भी एक बार कवर किया था सुधीर चौधरी जी ने रिपोर्ट में कि हमारे यहाँ मोटापे को बीमारी नहीं मानते, वो मतलब है बस सिंपल। तो क्या आपका ये जो ayurvedic treatment रहता है, आप लोगों को मतलब फैट लॉस के लिए भी देते हैं ट्रीटमेंट, मतलब हुआ है फ़ायदा लोगों के फैट लॉस में?
देखिए, बिल्कुल होता है आयुर्वेद में मोटापे का, ओबेसिटी का प्रॉपर बताया गया है किस किस तरीके से है, और कुछ कुछ चीज़ें अगर हम डेली लाइफ में फॉलो कर लें तो मोटापा होगा नहीं।
हम्म।
पहले दिन से चर्बी कम होने लग जाएगी, पहले दिन से मोटापा कम होने लग जाएगा अगर कुछ चीज़ें डेली बेसिस पे फॉलो कर ली जाए।
अच्छा, जैसे सर?
खाने को जब भी खाएं, खाने को चबा के खाएं, पानी की तरह उसको ले, खाने को पिए और इस तरीके से उसको बिल्कुल अच्छे से चबा के हम खाएं, नंबर वन।
हम्म। हम्म।
नंबर टू क्या करें, जब हम खाना खाते हैं तो हमारे शरीर में, हमारे मुंह में एक सलाइवरी एमाइलेज करके एंजाइम होता है। वो एमाइलेज हमारे खाने में मिलता है और वो हमारी बॉडी के अंदर जाता है, जो हमारी खाने से एक्सट्रैक्ट करता है एनर्जी को, सारे हमारे न्यूट्रिएंट्स को एक्सट्रैक्ट करता है।
हम्म।
जितना हो सके उसको मिक्स करके, मतलब आराम आराम से खाना खाएं, जितना हो सके सलाइवा उसमें मिक्स होके जाए।
हम्म।
थूक जो है हमारी ये बड़ी पावरफुल है, इसमें लाइजोसोम्स हैं दुनिया भर के इसमें बताए गए हैं जो फ़ायदा करते हैं, वो साथ में जाएं उसको।
हम्म। ओके।
तीसरा आपने बड़ा सुना होगा आजकल इंटरमिटेंट फास्टिंग का प्रचलन है। आयुर्वेद में पाँच हज़ार साल पहले बताया गया था कि आपको सूर्यास्त के बाद कुछ नहीं खाना, सूर्योदय से पहले कुछ नहीं खाना।
हम्म।
एक प्रकार की फास्टिंग ही है। आप नौ बजे से लेके छः बजे के बीच में अगर विंडो बना रहे हैं तो आप नौ घंटे ही खाना खा रहे हैं, इससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। चौथा, वेट लॉस अगर करना है तो आपको चीनी, चीनी का प्रयोग वाइट पॉइजन जिसको कहा जाता है, कोकेन के बाद दूसरी सबसे भयानक चीज़ है जिसकी एडिक्शन लग जाती है, उसको कम करना पड़ेगा।
हम्म।
डेवलप्ड कंट्रीज में cut sugar cut sugar campaign चल रहा है,
ओके।
हर दूसरा तीसरा बंदा जो है वो मोटा होता है वहाँ पे। हम चीनी में डूबे पड़े हैं, चाय हो, छाछ हो, लस्सी हो, मिठाइयाँ हो, फिजी ड्रिंक हो, और दुनिया भर के कई कई जगहों तो दालों में चीनी यूज़ होती है। मैं कहीं जाता हूँ तो देखता हूँ, तो चीनी में हम डूबे पड़े हैं।
हम्म।
चीनी जो है वो जहर है। सल्फर का प्रयोग होता है चीनी को साफ करने में।
हम्म।
चीनी के अंदर ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो हमारी बॉडी को चाहिए हो और हमें फ़ायदा कर रही हो।
हम्म।
हमारी बॉडी को लगभग 19 से 20 पोषक तत्व चाहिए होते हैं, विटामिन्स, मिनरल्स, फास्फोरस, कैल्शियम। इसमें ऐसा चीनी में कुछ भी नहीं है। चीनी हमारे हमारे यहाँ पे कोई यूज़ नहीं करता था पहले, अंग्रेज़ आए तब चीनी आई। हम लोग गुड़ या शक्कर का यूज़ करते थे या खांड का यूज़ करते थे। अंग, अंग्रेज़ आए, चीनी नहीं कोई यूज़ कर रहा था, उन्हें फ्री में बांटी, आप चीनी लो। और जब हमारे यहाँ पे क्या तो फ्री में तो कोई जहर भी मिल जाए तो लोग लेना लग जाते हैं। तो वही उन्होंने इसी कमज़ोरी का फ़ायदा उठाया, चीनी पहले फ्री में बांटी गई और धीरे धीरे करके हम लोगों को चीनी की आदत लग गई।
तो चीनी का प्रयोग हमें कम से कम करना है।
ओके।
उसके साथ व्यायाम बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर वेट लॉस करना है तो। व्यायाम की अपनी अलग इम्पोर्टेंस बताई गई है।
हम्म।
लगभग आधा घंटे का आप समय अपने शरीर के लिए निकालिए। शरीर निरोगी काया सबसे बड़ा सुख है जीवन का। अगर आपका शरीर स्वस्थ है तो आप स्वस्थ हैं, आपका मन स्वस्थ है, तो चौथा उससे आपका वेट लॉस में तो हेल्प मिलेगा ही मिलेगा। तो आपने व्यायाम को भी अपने अपने रूटीन के अंदर डालना है। अगर आप ये सारी चीज़ें फॉलो कर लोगे तो घर बैठे आपका मोटापा जो है वो कम होने लग जाएगा।
हम्म।
साथ साथ पंचकर्मा की कुछ थेरेपीज भी होती हैं जो आयुर्वेद में वेट लॉस में हेल्प करती है, जो हमारे क्लिनिक्स और हॉस्पिटल में भी होती है। नहीं तो आप किसी भी आयुर्वेदिक डॉक्टर से जाके उससे पूछ सकते हो पंचकर्मा में क्या क्या थेरेपीज होती हैं। बाकी जो लोग सोचते हैं खाना भी खाते रहें और चार गोलियां भी खा लें और समोसे पकौड़े भी खा लें तो आपका वेट लॉस इस जन्म में तो कम नहीं होगा।
सही। अच्छा सर, आपने जैसे अभी शुगर के बारे में बताया, अब जैसे हम लोग शुगर और गुड़ में डिफरेंस बोलेंगे तो बहुत आसानी से कर लेंगे, क्या अच्छा क्या बुरा, लेकिन जब ख़राब ख़राब चीज़ में थोड़ा बेहतर चूज़ करना हो तो वो थोड़ा मुश्किल पड़ता है। तो देखिए नुकसानदायक तो ये है शुगर, लेकिन मैं फिर भी पूछना चाहूँगा, जैसे आजकल लोग बहुत सारा प्रोसेस्ड फूड खाते हैं, जंक फूड खाते हैं, बर्गर पिज़्ज़ा ये सब चीज़ें, और फिर ये शुगर हो गई, नमक हो गया, तो इनमें से सबसे ज़्यादा नुकसानदायक आप किसको मानते हो?
दोनों जहर हैं, आप एक जहर आपको कम नुकसान दे रहा है, एक जहर जल्दी मार रहा है, एक जहर धीरे मार रहा है।
नहीं, जहर तो दोनों, वो तो मैंने कहा।
जहर तो दोनों ही है। इनकी कैटेगराइजेशन अगर हम करेंगे, आपने पूछा कि सिगरेट सिगरेट जो है वो हमारे लंग्स के लिए सबसे ज़्यादा खतरनाक है और ऑर्गन्स के लिए तो यही है। प्रोसेस्ड फूड आप कह रहे हैं, प्रोसेस्ड फूड जो है वो सारे शरीर के लिए हमारा नुकसान देता है, सबसे ज़्यादा पेट को सबसे पहले नुकसान देगा, हमारे पेट में गड़बड़ करेगा।
हम्म।
आयुर्वेद के अनुसार भी अगर देखें तो अगर पेट में प्रॉब्लम तो दुनिया भर की समस्या शुरू हो जाती है।
बिल्कुल।
तीसरा आपने कहा कि आ, इसके अंदर जो नमक नमक जो होता है वो तो हम बहुत ज़्यादा यूज़ करने लग गए।
नमक हो गया, नमक हो गया।
पहले नमक का प्रयोग हम कम किया करते थे, आजकल हमने देखा देखी टेबल सॉल्ट डाल दिया, एक तो हमने खाने में डाल दिया, ऊपर से हमने नमक ऊपर से और डाल दिया, तो नमक में सोडियम बढ़ता है बॉडी में, सोडियम बढ़ने के कारण वाटर रिटेंशन होता है, ब्लड प्रेशर बहुत ज़्यादा बढ़ता है, बीपी बढ़ने के कारण दुनिया भर की समस्या होने की संभावना बनी रहती है।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें जो है ना पॉइजन है, ठीक है।
जी।
लेकिन आज के ज़माने में इन सबको अवॉइड करना पूरे तरीके से अगर पॉसिबल नहीं भी है तो आपको इसको बहुत लिमिट करना चाहिए।
जी।
जितना लिमिट हो सके आप उतना लिमिट कर दीजिए। डब्बा बंद चीज़ें आपको नहीं लेनी है। जो भी चीज़ भगवान ने बनाई है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है, जो फैक्ट्रियों में बन के आ रही है, इंसान ने बनाई है, वो हमारे को नुकसान देने वाली है।
देखिए सर, जैसे इन चीज़ों को मतलब अगर क्रम से लगाया जाए, मतलब जैसे शुगर हो गया, नमक हो गया, कोल्ड ड्रिंक हो गई, प्रोसेस्ड फूड हो गया, तो अगर कोई व्यक्ति एक एक करके ये ख़राब चीज़ें बंद करना चाहे तो सबसे पहले आप किसको बोलेंगे, फिर किस चीज़ को बोलेंगे? मतलब एक उसको डिसेंडिंग ऑर्डर में बताइए।
आप शुगर बंद करा दीजिए सबसे पहले।
हम्म।
शुगर में आपका प्रोसेस फ़ूड भी बंद हो जाएगा, सब कुछ बंद हो गया ऑलमोस्ट आपका, क्योंकि आप जो भी खा रहे हो, जो भी आप पैकेट चीज़ें खा रहे हो, आपकी शुगर है ही है उसमें।
तो तो सभी
शुगर कट डाउन करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है बॉडी के लिए।
हम्म।
सल्फ़र का प्रयोग होता है जो पटाखों में यूज़ होता है, वही शुगर को प्योरिफिकेशन करने में यूज़ होता है।
हम्म।
शुगर की मिल के बाहर कभी जाओगे ना तो आप वहाँ पे खड़े नहीं हो पाओगे दो मिनट से ज़्यादा, इतनी गंदी स्मेल आ रही होती है शुगर।
सही।
जितनी रिफाइंड है, जितनी वाइट है, उतना ज़्यादा नुकसान देगी। वाइट पॉइजन है ये।
हम्म। अच्छा सर, लेकिन जैसे कि आयुर्वेद में हमेशा से मतलब बर्तनों पे बहुत इंपॉर्टेंस दी गई थी कि हम किस चीज़ में खा रहे हैं, मतलब क्या खा रहे हैं के साथ किस चीज़ में खा रहे हैं। जैसे कहीं बोले ब्रास में खाने का अलग है, सिल्वर गोल्ड। तो आज की डेट में जैसे जो यूटेंसिल्स हो बन रहे हैं तो किसमें खाना चाहिए व्यक्ति को आपके हिसाब से?
देखिए, सबसे बढ़िया खाना जो होता है वो होता है अर्दन पॉट्स में, मिट्टी के बर्तन में खाना सबसे बढ़िया है। उसके अंदर जो है पोषक तत्व जो है वो सारे चले जाते हैं। हमें कैल्शियम की ज़रूरत है, आयरन की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें उसके साथ हमें मिल जाती हैं अगर हम उसका प्रयोग करते हैं तो।
ओके। हम्म जी।
और उसका जो खाना बनता है ना, उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है, टेस्ट भी अलग ही होता है।
अच्छा, ओके।
अगर मिट्टी के हांडी दाल होती है तो उसका टेस्ट ही अलग मिलेगा। दही को अगर मिट्टी के बर्तन में जमाया जमाया जाता है तो वो डबल बेनिफिट करती है।
हम्म जी।
तो सबसे बढ़िया तो वह, लेकिन बहुत से लोग कहेंगे कि इसमें टाइम, समय बहुत ज़्यादा लगता है, तो आयरन का भी यूज़ कर सकते हैं, उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। लेकिन सबसे बढ़िया है कि मिट्टी के बर्तनों का जितना प्रयोग हो सके वो हम करें।
ओके।
एल्यूमिनियम के बर्तन आप कह रहे हैं, एल्यूमिनियम के बर्तन तो अगेन हमारे यहाँ पे कोई यूज़ नहीं करता था। Aluminium is a heavy metal.
Hmm.
Aluminium कहाँ यूज़ होता है? प्लेन को बनाने में यूज़ होता है, क्योंकि वो बहुत हाई प्रेशर झेल जाता है।
हम्म।
प्लेन को उड़ाने के लिए एयर का प्रेशर क्रॉस करने के लिए हैवी मेटल चाहिए, हैवी मेटल झेल जाता है वो।
जी।
तो इस चक्कर में वहाँ पे एल्यूमिनियम का यूज़ होता है। लेकिन हमारे, हमने क्या करा कि हमने उसको खाने पीने में ले आए। अंग्रेज़ जब आए थे तो वो क्रांतिकारी लोगों को जल्दी मारने के लिए उनको दाल, चावल, चाय ये सब जो थे वो एल्यूमिनियम के बर्तन में देते थे, क्योंकि एल्यूमिनियम शरीर में जाके इकट्ठा होता चला जाता।
स्लो पॉइजन की तरह।
स्लो पॉइजन है, बिल्कुल स्लो पॉइजन है। जो हम प्रेशर कुकर यूज़ कर रहे हैं वो स्लो पॉइजन है।
अच्छा।
प्रेशर कुकर एल्यूमिनियम वाला स्लो पॉइजन है। माइक्रोवेव जो किचन में यूज़ हो रहा है वो स्लो पॉइजन है, लेकिन हम उसके आदी हो चुके हैं। तो जब वो आए, अंग्रेज आए, तो उन्होंने इसको सब चीज़ें एल्यूमिनियम के देना शुरू, क्योंकि हमारा एक्सक्रीटरी ऑर्गन जो है, एक्सक्रीटरी सिस्टम जो है, वो एल्यूमिनियम को हमारे शरीर से बाहर नहीं निकाल सकता, शरीर में जाके इकट्ठा होता चला जाता है और वो भिन्न भिन्न प्रकार की बीमारियों का कारण बनता है।
हम्म।
तो एल्यूमिनियम का प्रेशर कुकर आज ही अपने घर से फेंक दो निकाल के। माइक्रोवेव तो किसी को आप दान में भी मत देना गलती से भी, उसका भी नुकसान हो जाएगा।
माइक्रोवेव।
माइक्रोवेव इतनी ज़्यादा रेज होती है जो कैंसर के कारण बनती है बहुत सारी। जो हम आते हैं जी खाना आया, कल का खाना हमने माइक्रोवेव में गर्म कर लिया, जो हमने फ्रिज से निकाला ठंडा खाना और उसे माइक्रो किया और अपने अंदर ले लिया।
हम्म। हम्म।
हाँ, ayurveda में लिखा है अड़तालीस मिनट के बाद खाने के अंदर न्यूट्रिएंट्स की कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाती। अड़तालीस मिनट तक न्यूट्रिएंट्स की इंपॉर्टेंस है। हमने माइक्रोवेव में गर्म करा और कैंसर के लिए उसको हमने न्योता दे दिया बॉडी के अंदर।
ओके।
इतना खतरनाक है हमारे शरीर के लिए माइक्रोवेव,
हम्म, लेकिन बहुत यूज़ होता है आज की डेट में तो।
बहुत यूज़ हो रहा है, हम लोग उसके यूज टू हो चुके हैं, आदी हो चुके हैं। लेकिन इसके आप ये समझ लीजिए कि अगर शरीर ठीक है तभी आप ठीक है, तभी आप कुछ कर पाएंगे। आप अपना टाइम बचा के पैसे कमा रहे हो और वहाँ उस टाइम बचाने के लिए अपना शरीर ही खराब कर रहे हो आप। शरीर खराब होगा तो आप बाकी कैसे करोगे?
हम्म, सही कह रहे हैं आप।
अगर आपके पास सौ करोड़ है और आपके पास शरीर ठीक नहीं है तो मेरे ख्याल आप बहुत अच्छी स्थिति नहीं है। लेकिन अगर कम पैसा है और शरीर ठीक है तो मेरे हिसाब से वो बहुत अच्छी स्थिति है।
सही है।
निरोगी काया सबसे बड़ा सुख है जीवन का। तो इस शरीर रूपी मंदिर का जो है हमें बहुत अच्छे से ध्यान रखना चाहिए।
जी। मैक्सिमम लोग तो आजकल जैसे डायबिटीज़ हो रही है लोगों को, बीपी हो रहा है और दवा खा ही रहे हैं, तो ayurveda में परमानेंट इलाज है?
बिल्कुल है, डायबिटीज़ में जो है बहुत सारे ऐसे पेशेंट हैं जिनका H B A one C यानी कि तीन महीने के एवरेज शुगर जो हम कराते हैं, उसको बिफोर कराया, उसको आफ्टर कराया, और कैसे कैसे उस रिपोर्ट के अंदर चेंजेस आए हैं।
हम्म।
डायबिटीज़ बहुत से लोगों को टाइम से पता नहीं चलती। अगर पत्नी पति आपस में बना के ना रख पाए तो समझ लीजिए डायबिटीज़ हो चुकी है, होने वाली है।
अच्छा।
अगर आपके पैरों में झनझनाहट हो रही है तो समझ लीजिए डायबिटीज़ हो गई है या होने वाली है।
हम्म।
हार्ट से जो पार्ट बॉडी का जितना दूर है वहाँ पे नंबनेस आने लग जाती है जब डायबिटीज़ आनी शुरू होती है।
ओके।
और डायबिटीज़ आजकल इतनी कॉमन होती चली जा रही है कि हर दूसरे तीसरे बंदे को डायबिटीज़ होती चली जा रही है।
सर इवन बच्चों में आजकल मिल रही है।
जुवेनाइल डायबिटीज़ भी बड़ी कॉमन हो गई है। इंसुलिन का प्रयोग कर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे आते हैं वो इंसुलिन ले रहे हैं। तो ये एक बहुत भयावह स्थिति है कि हम किस तरफ जा रहे हैं, हमारा समाज किस तरफ जा रहा है, हमारा हमारा जो पुराना ज्ञान है, हमारे वेदों का ज्ञान है, ayurveda का ज्ञान है, वो हम ही लोगों के लिए है, हमारे स्वास्थ्य के लिए, और हम इससे पूरी दुनिया का भला करें।
हम्म। सही।
लेकिन हम तभी अपनाते हैं अपनी चीज़ को जब बाहर से कोई आके कहता है कि Ayurveda is the best.
ये अच्छा है। जी। तो अभी तक सर कोई ऐसा है जिसको आपने क्योर किया हो डायबिटीज़ में?
जी, बहुत से पेशेंट है जिनका डायबिटीज़ जो है वो इंसुलिन चल रहा था और वो हमारे यहाँ पे पंचकर्मा कराया, उन्होंने डाइट ली, मेडिसिन ली, योग किया, एक्यूप्रेशर किया, मेडिटेशन किया, सब चीज़ों को सिनर्जी।
हम्म।
ayurveda होलिस्टिक अप्रोच है, होलिस्टिक ट्रीटमेंट की तरह काम करता है।
हम्म।
होलिस्टिकली जब हम देखते हैं तो डायबिटीज़, बीपी, किडनी की प्रॉब्लम, ये सब चीज़ों में बहुत अच्छे इंप्रूवमेंट नज़र आते
हम्म। ओके। अच्छा, ayurveda में एक चीज़ को और टारगेट किया गया है कि ayurveda हमेशा लोगों को, जैसे भी आपने डायबिटीज़ के लिए बताया कि क्या सिम्टम देखने को मिल जाते हैं शुरू में, ऐसे ही अलग अलग बीमारियों के लिए अलग अलग सिम्टम देखने को मिलते हैं। तो कुछ ऐसे सिम्टम्स बताइए ना कि मतलब अगर किसी को अपनी बॉडी में दिख रहा हो तो ये समझ जाए कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, तो मतलब हमको अब या तो दिखाना चाहिए या कंसल्ट करना चाहिए एक्सपर्ट से। कुछ ऐसे सिम्टम बताइए ayurveda के अकॉर्डिंग।
हैं। देखिए होता क्या है, जैसे मान लीजिए किसी को किडनी की प्रॉब्लम है या होने वाली है तो उसके पैरों में सूजन आने लग जाती है, आई के नीचे पफीनेस हो जाती है, पेट में पानी भर जाता है, एसाइटिस हो जाता है, लीवर की प्रॉब्लम होती है तो खाना पीना जो है वो कम डाइजेस्ट होने लग जाता है।
हम्म।
कई बार पेट की समस्या हमारे दिमाग से भी होती है, स्ट्रेस रिलेटेड भी होती है।
अच्छा।
स्ट्रेस ज़्यादा होता है तो आईबीएस की समस्या भी उत्पन्न होने लग जाती है। तो स्ट्रेस को मैनेज करना आना चाहिए हमें, स्ट्रेस को कैसे मैनेज करना है वो बहुत ज़रूरी है।
हाँ।
इस तरह के छोटे छोटे सिम्टम्स हमारे बॉडी हमेशा देती है।
ओके।
अब बुखार होता है, बुखार हमारे शरीर के लिए बताता है हमारी बॉडी में कुछ गलत चल रहा है, कुछ इन्फेक्शन हो रहा है, उसको बॉडी को लड़ने के लिए बुखार का एक सिम्टम आता है।
हम्म।
अब हम बुखार में क्या खाते हैं, दवाई खाते हैं केमिकल वाली, बुखार को दबा देते हैं।
हम्म।
हमने उल्टा कर दिया, बुखार हमारे शरीर को फ़ायदा पहुंचा रहा था, हमने केमिकल वाली दवाई से उसे दबा दिया, लेकिन अगर तेज़ बुखार हो तो उसे दबाना है। लेकिन अगर बुखार कंट्रोल्ड है और आपको प्रोड्रोमल सिम्टम्स कहते हैं, जिसके एक दिन पहले बुखार होने वाला है, उससे एक दिन पहले कुछ सिम्टम्स आते हैं, जैसे बॉडी एक होगा, हमें पता चल जाता है ना कल शायद मुझे बुखार होने वाला है।
जी।
उस समय अगर कोई भी बंदा लंघन कर ले, कोई भी पेशेंट लंघन कर ले, लंघन होता है खाली पेट रहना, अपने बल अनुसार आप कम खा लें या खाली पेट रहें तो बुखार नहीं आता। बुखार होने के बाद नहीं करना ये, बुखार से पहले करना।
अच्छा। मतलब अगर ऐसा लग रहा है कि हम बीमार पड़ने वाले हैं या बुखार आने वाले हैं समथिंग कुछ।
बिल्कुल एग्जैक्टली, तो उसी दिन आप अगर लंघन कर लेंगे तो बुखार नहीं होगा। पिछले दस सालों से मैंने बुखार की गोली लंघन करके बुखार को मात दी है।
हम्म।
और अगर मैं आपको बात बताऊं तो जब मुझे पता चला था कि मुझे कोविड पॉजिटिव है, तब मैंने तीन दिन लंघन किया था।
ओके।
तीन दिन का लंघन किया था, ना मुझे कोई सिम्टम आया था और ना ही कोई अन्य प्रॉब्लम आई थी।
जी।
और चार दिन के बाद मैंने अगला टेस्ट कराया था तो वो कोविड जो था वो मेरा नेगेटिव हो गया था। तो मैंने बताया ना, पहले विश्वास करना है फिर इस्तेमाल करना है। बिना दवाइयों के भी ठीक हो सकते हैं पेशेंट। हमारे दिमाग में प्रचलन क्या है, जो डॉक्टर दस दवाइयाँ लिख दे बड़ा डॉक्टर है, जो पांच दवाइयाँ लिख दे छोटा डॉक्टर है, दो दवाइयाँ और छोटा डॉक्टर, और जो बिना दवाइयों के ठीक कर दे वो तो बेवकूफ़ है, मूर्ख है।
ये प्रचलन हो गया है हमारे यहाँ।
जी।
लेकिन हमें इसे समझना पड़ेगा, केमिकल की दवाइयाँ हमारे शरीर के लिए कोई फ़ायदा नहीं कर रही है, हमें नुकसान ही पहुँचा रही है। तो जितना हो सके नेचुरल तरीके से, आयुर्वेदिक तरीके से या बिना दवाइयों के आप ठीक होने का प्रयास कीजिए तो बहुत अच्छी इम्प्रूवमेंट नजर आता।
ओके। हमारे देश में तो ये भी देखा गया है कि मतलब लोगों को सुबह उठ के चाय चाहिए या कॉफ़ी चाहिए। अब कुछ लोग का ये भी कहना है कि कॉफ़ी पियो तो लीवर के लिए बेटर है, लेकिन वो किडनी पे इफेक्ट करती है। तो चाय और कॉफ़ी पे मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मुझे ये बताइए कि ये जो दोनों चीज़ें हैं ये हमारे किस ऑर्गन्स को इफ़ेक्ट कर रही है, वो किस तरह से?
देखिए, चाय हो या कॉफ़ी हो, बहुत से लोग आते हैं, हम कहते हैं चाय मत पियो, कॉफ़ी मत पियो तो पेट साफ नहीं होगा सुबह। इतने ज़्यादा हम उस चीज़ के लिए यूज टू हो गए हैं कि पेट नहीं साफ हो रहा चाय के बगैर लोगों का।
जी।
तो ये देखना पड़ेगा, चाय हो या कॉफ़ी, दोनों हमारे शरीर के लिए जहर है। चाय में पत्ती और चीनी और दूध जब मिल जाता है तो वो स्लो पॉइजन का काम करता है।
हम्म।
चाय चीनी में जैसे जैसे मैंने आपको बताया कि उसमें किसी कोई भी चीज़ नहीं है जो हमें फ़ायदा करे। चाय में जो पत्ती है वो भी हमारे किसी काम की नहीं है, और डाई बनाने के काम आती है वो पत्ती।
अच्छा।
दूध में हमने पत्ती और चीनी मिला के हम जो ले रहे हैं वो हमारे शरीर के लिए विनाशकारी है। कॉफ़ी का प्रयोग जो है वो हमारे देश के लिए नहीं बना है। चाय कॉफ़ी जो है उन देशों के लिए अच्छी है जहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती हो, जहाँ पे टेम्परेचर जो है माइनस दस माइनस बीस, ऐसे कई देश हैं जहाँ पे इस तरह का टेम्परेचर जाता है।
हम्म।
कनाडा के कुछ पार्ट्स में, डेनमार्क में और भी कई यूरोपियन कंट्रीज में, वहाँ पे चाय कॉफ़ी एंड इवन अल्कोहल भी बहुत ज़्यादा उनको लेना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे जहाँ पे गर्मी है, छः ऋतुएं हैं, सोलह क्लाइमेटिक जोन्स हैं, हमें चाय कॉफ़ी लेके अपने शरीर का हम नुकसान कर रहे हैं, विनाश कर रहे हैं।
जी। जी।
इतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती कि हमें चाय कॉफ़ी की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़े। कॉफ़ी जब हम लेते हैं, चाय जब हम लेते हैं, तो जो कैफ़ीन होता है ना, वो कैफ़ीन हमारे हार्ट को फास्ट करता है, हार्ट की रेट को बढ़ा देता है, बीपी को बढ़ाता है। वो सब जाके हमारे टेम्प्ररी हमें बहुत अच्छा लगता है, अरे जी मज़ा आ गया, लेकिन उसके बाद धीरे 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 उसकी हम आदी हो जाते हैं, उसके हम एडिक्शन हो जाती है। ये एक प्रकार की हम उसके एडिक्ट हो गए चाय और कॉफ़ी।
हम्म।
लेकिन हमारे शरीर के लिए कितना ज़्यादा नुकसान दे रही है, अगर ये समझ जाएंगे तो आप इसको पीना छोड़ देंगे। और अगर दस दिन चाय छोड़ दी, ग्यारहवें दिन आप चाय नहीं पियोगे। कुत्ते को चाय पिलाओ, चाय नहीं पीता वो, दूध दोगे पी लेगा वो, चाय नहीं पिएगा। दस दिन छोड़ दी तो ग्यारहवें दिन आप चाय नहीं पियोगे, आप चाय का पीने का मन नहीं करेगा, चाय ऐसे लगेगा जला रही है आप।
लेकिन कई बार ये होता है ना कि आप सही कह रहे हैं, ग्यारहवें दिन मन नहीं करेगा, लेकिन कुछ दिन बाद फिर किसी ने पिला दी ज़बरदस्ती, जैसे फ्रेंड्स दोस्त कुछ ऐसे, तो फिर वो एक लत सी लग जाती है। इसमें पता नहीं कुछ ऐसा क्या रहता है, लगता है फिर पियो पियो इस टाइप से चीज़ें। तो क्या कुछ ऐसा आ, मतलब कहना चाहिए इसमें कुछ कंटेंट भी है क्या जो मतलब मेंटली इफेक्ट डालता हो चीज़ों पे?
देखिए, एडिक्शन है ये एक प्रकार की, ये किसी एक आपकी आप उसके आदी हो चुके हो, नशा है चाय का, आप रोज पी रहे हो उसको।
हम्म।
लेकिन साथ साथ ये समझना पड़ेगा, अगर चाय की जगह आप गुनगुना पानी करके पियोगे ना, चाय की तरह पियोगे, सिप सिप करके, घुट घुट करके पियोगे, तो एक तो वो चाय को, चाय के नुकसान से बचेगा, दूसरा वो चाय की गंदगी को भी निकालेगा, तो डबल फ़ायदा हो जाएगा।
हम्म। ओके।
तो ये अगर हमने कर लिया तो काफ़ी हद तक हमने शरीर को हमने सेव कर दिया।
ओके। अच्छा, अब अब हम लोग थोड़ा सा किडनी की तरफ आते हैं, किडनी प्रॉब्लम्स पे। तो एक सबसे बड़ी चीज़ ये जो लोगों के बीच फैली हुई है, आपने एल्यूमिनियम कुकर के बारे में बताया, ठीक है, लेकिन अगर मान लीजिए एल्यूमिनियम का कुकर नहीं है, स्टील का कुकर है, लेकिन फिर भी लोग कहते हैं कि कुकर में पकी हुई दाल किडनी को बैड इफेक्ट डालती है, तो क्या ये सही है या मिथ है?
देखिए, कुकर में पकी हुई दाल जो होती है उसके ऊपर अगर हम वो निकाल लें ना, उसके ऊपर झाग जो आती है वो यूरिक एसिड बढ़ाती है। तो यूरिक एसिड बढ़ने के कारण हम हम जब वो दाल लेते हैं तो यूरिक एसिड बढ़ता है हमारा।
जी।
जब हम खुले में दाल बनाते हैं ना या हांडी में दाल बनाते हैं तो साथ साथ आपने देखा वो निकालते रहते थे पहले, अब हम कुकर में बनती है तो वो निकालते नहीं, एक ही बार ही होता है।
हम्म।
तो वो दाल से अगर वो निकालते रहे तो वो ज़्यादा बेनिफिशियल करता है। उसे यूरिक एसिड नहीं बढ़ेगा, एलडीएल नहीं बढ़ेगा, वीएलडीएल नहीं बढ़ेगा, ट्राइग्लिसराइड नहीं बढ़ेंगे।
हम्म।
ये सारी बीमारियां जो हैं, छोटी छोटी चीज़ें अगर हम किचन से ठीक कर लें तो ये हमारी सारी बीमारियां ठीक होने लगे।
ओके।
जो ऊपर की झाग आती है दाल के ऊपर उसको हमें निकाल लेना चाहिए।
अच्छा।
जी
हम्म, तो मतलब इसे अ, मतलब गंज वगैरह में या भगोने में बनाना चाहिए दाल को।
हाँ बिल्कुल, वो साथ ज़्यादा बेटर है अगर उसको वैसे कर पाते हैं। अगर खुले में, खुले बर्तन में किसी में भी बनाते हैं तो वो बेटर है ज़्यादा दाल बनाना।
ओके। एक्चुअली मैंने एक आर्टिकल भी पढ़ा था कि मतलब दिल्ली में काफ़ी मात्रा में लोग किडनी की प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, तो क्या कारण हो सकता है इसका?
देखिए, दिल्ली हो या कोई भी कोई भी सिटी हो, सब जगह पे ही किडनी की समस्याएं बढ़ती चली जा रही है। दो मुख्य कारण है किडनी समस्या होने के, हाई बीपी और हाई ब्लड प्रेशर।
हम्म।
मुख्य कारण है कि बीपी आपका अनकंट्रोल्ड जब रहता है ना, बीपी जब बढ़ा हुआ रहता है तो वो जाके किडनी के नेफ्रॉन्स को डैमेज करने लग जाता है।
हम्म।
डायबिटीज़ जब हो जाती है तो आम भाषा में बोलूँ तो खून गाढ़ा होने लग जाता है। खून गाढ़ा होता है तो वो सारा फिल्टर जो है वो किडनी को करना पड़ता है, तो किडनी पे लोड ज़्यादा पड़ता है, ओवरलोडेड हो जाती है किडनी। दोनों ही केसेस में जो किडनी है वो धीरे धीरे करके डैमेज होने लग जाता है। अनकंट्रोल्ड बीपी और अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़, ये दोनों केसेस में किडनी का डैमेज होना शुरू हो जाता है। प्राइमरीली आजकल बहुत सारे यंग केसेस आते हैं, वो जिम में जाते हैं और वो प्रोटीन के डब्बे खाते हैं और डब्बों में बहुत सी बार प्रोटीन के साथ साथ स्टीरॉयड मिले होते हैं, स्टीरॉयड खा रहे होते हैं, लेकिन उनको यंगस्टर्स को they are enjoying that thing, उनको नहीं पता होता, अनजाने में खा रहे होते हैं, क्योंकि वो लेते हैं उनकी बॉडी बन जाती है, बड़ी बड़ी मसल्स बन जाती है, तो उनको लगता है कि बहुत बढ़िया है और उनको वो वो चीज़ वो रेगुलर लेते रहते हैं।
हम्म।
लेकिन लंबे समय उसको लेने पे किडनी को नुकसान पहुंचता है और किडनी जो है वो डैमेज होने लग जाती है। और स्टीरॉयड की वजह से किडनी जब फेल होती है, ऐसे बहुत से यंग केसेस आते हैं हमारे।
हम्म, ओके।
एक और मुख्य कारण है जब किडनी खराब होने का, वो है कि पेन किलर्स का यूज़ करना, over the counter drugs use करना। घुटने में दर्द हुआ, दर्द की दवाई खा ली, सर में दर्द हुआ, केमिस्ट पे गए, दर्द की दवाई ली और पूरा दिन काम पे लग गए।
हम्म। हम्म।
फिर अगले दिन भी यही रूटीन बनाया, गोली ली, दो रुपए की गोली ली, फिर दोबारा लग गए, अपना वही रूटीन बनाया, पूरा दिन अपना काम किया।
जी।
लेकिन वो दर्द की गोली जो है वो किडनी को नुकसान देती।
ओके।
एक दवाई है नीमोस्लाइड करके, वो नीमोस्लाइड जो है वो बाहर के बहुत से देशों में बैंड है।
हम्म।
हमारे देश में बहुत सी ऐसी दवाइयाँ हैं जो खुले मिलती हैं, जब हमारे बाहर के देशों में बैंड होने के बावजूद भी वो दवाई लेते ही बुखार में जब देते हैं, स्पेशली इंटीरियर्स में वो खुले में दवाई मिलती है और वो दवाई लेते ही बुखार जो है वो एकदम से कम हो जाता है। नीले रंग की गोली होती है, वो नीले रंग की गोली बुखार एकदम से उतार देती है। लीवर फेल करने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं, किडनी फेल करने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं।
ओके।
कोई भी चीज़ अगर एकदम से उतर जाती है, चाहे बुखार हो तो चाहे कुछ हो तो, लेकिन वो आपके कहीं ना कहीं किसी ना किसी बॉडी के पार्ट को डबल नुकसान दे के जाएगी। तो ये जो आप नीली गोली अगर कोई खाता है तो नीली गोली को फेंक देना, देखना भी मत उसकी तरफ। बुखार तो उतार देगी आपका, पूरा दिन तो संवार देगी, लेकिन हो सकता है आपकी किडनी और लीवर को डैमेज कर दे। इस तरह के केसेस ही बहुत आते हैं जहाँ पे लोगों की गलती नहीं है, ये ज्ञानता के वश होता है।
हम्म। बहुत से लोगों की आदत होती है कि मतलब ज़रा भी सर दर्द हुआ, कुछ भी बॉडी पार्ट में दर्द हुआ तो जाके सीधे दवा ले लेते हैं, रखे रहते बल्कि <laughs> जोड़ के रखे रहते कि हुआ और मैंने दवा निकाली और खाई, इस तरह से चीज़ें।
बिल्कुल। जी जी।
अच्छा, वैसे किडनी जब प्रॉब्लम करती है तो इससे क्या क्या मतलब बैड इफेक्ट्स मिलते हैं? किडनी जब डैमेज होने लगती है या समथिंग प्रॉब्लम होती है तो?
आपकी गाड़ी का एग्जॉस्ट जिससे बाहर निकलता है धुआं, वो धुआं नहीं चल रहा।
हम्म।
अब शरीर में, गाड़ी में, गाड़ी का इंजन चलेगा क्या? गाड़ी का इंजन सीज हो जाएगा।
हम्म।
एक आरओ की मशीन है, वो आरओ की मशीन का फिल्टर खराब हो गया, पानी जो साफ कर रही थी।
हम्म।
आरओ की मशीन पे लोड ज़्यादा पड़ा, चार दिन हमने रेगुलर चलाया, आरओ की मशीन खराब हो गई।
बिल्कुल।
सेम यही होता है जब किडनी जो है खराब हो जाती है। हमारे शरीर की जो गंदगी है वो गंदगी जो है वो बाहर नहीं निकलती, हमारे शरीर में इकट्ठी होनी शुरू हो जाती है।
हाँ।
किडनी का काम है वेस्ट को बाहर करना और प्रोटीन को रोक के रखना।
हम्म। हाँ।
अब किडनी जो है वो वेस्ट को बाहर नहीं कर पाती, क्रेटिनाइन बढ़ने लग जाता है, यूरिया बढ़ने लग जाता है, यूरिक एसिड बढ़ने लग जाता है, सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, ये सारी इलेक्ट्रोलाइट जो है वो इम्बैलेंस होने लग जाते हैं। ये सारे के सारे जो काम है किडनी के, इनको बैलेंस करना, इलेक्ट्रोलाइट को बैलेंस करना। जब किडनी खराब होती है तो ये सारे इम्बैलेंस होने शुरू हो जाते हैं, शरीर में फिल्ट्रेशन डिस्टर्ब हो जाता है, पैरों में सूजन आने लग जाती है, कई बार हाथों में सूजन आती है, कई बार पेट में आती है, कई बार लंग्स में पानी भर जाता है, सांस लेने में दिक्कत होती है, आंखों के नीचे सूजन आने लग जाती है। इस तरह के सिम्टम्स जो है वो रेगुलर आने लग जाते हैं।
हम्म। ओके।
फिर पेशेंट को कहा जाता है कि अब आप Dialysis करा लो।
क्रेटिनिन दो तीन होता है, वहाँ पे वो जाता है, वहाँ उसे पता चलता है कि धीरे धीरे क्रेटिनिन बढ़ना शुरू हुआ। फिर वो Dialysis की तरफ जाता है पेशेंट, धीरे धीरे क्रेटिनिन बढ़ा, Dialysis की तरफ हुआ। Dialysis सप्ताह में दो बार तीन बार शुरू होता है जब पाँच छः क्रेटिनिन हो जाता है।
ठीक है।
फिर डॉक्टर्स कहते हैं कि Dialysis आप लंबे समय तक नहीं करा सकते, अब आप इसको ऑल्टरनेट ढूंढ लीजिए।
ओ।
फिर वो पेशेंट ट्रांसप्लांट का अरेंजमेंट करता है, एक डोनर किडनी देखता है, गवर्नमेंट की फॉर्मेलिटीज करता है, दुनिया भर का पैसे का अरेंजमेंट करता है, फिर वो ट्रांसप्लांट की तरफ जाता है। ट्रांसप्लांट की एवरेज एज पाँच साल बताई गई है।
अच्छा।
एवरेज एज किसी का लंबा भी चल जाता है, once in hundred life time भी चल जाता है, लेकिन अल्टीमेटली फेल होता ही होता है। फिर
तो ईजिली अवेलेबल भी तो नहीं होता वो।
बहुत रेयर है, बहुत कम लोग ही करा पाते हैं, इतने सक्षम हो पाते हैं, उसके साथ साथ बहुत कम लोगों तक ये सुविधा पहुंच पाती है। ये टर्सरी केयर सेंटर हॉस्पिटल होते हैं, दुनिया भर की चीज़ें होती हैं, तब जाके ये चीज़ें होती हैं। उसके बाद पंद्रह से बीस लाख रुपए का एवरेज खर्चा आप लगा लीजिए, depending upon hospital, depending upon doctors और बाकी सब चीज़ों पे।
कॉस्टिंग कितनी ज़्यादा होगी सर? काफ़ी।
उसके बाद जब वो ट्रांसप्लांट के बाद होती है तो डॉक्टर्स कहते हैं आप क्या करें, दो तीन क्रेटिनिन तो शुरू हुआ पेशेंट, फिर उसका Dialysis हुआ, फिर ट्रांसप्लांट हुआ, फिर ट्रांसप्लांट के बाद दोबारा वो कहते हैं अब क्या किया जाए, फेल हुआ, फिर कहा जाता है अब आप दोबारा से Dialysis करा लें।
हम्म। तो Dialysis तो फिर एक प्रकार से कुछ ट्रीटमेंट है ही नहीं।
मेंटेनेंस का प्रोसेस हो गया Dialysis, तो आप बॉडी को मेंटेन कर रहे हो। जो आपका डॉक्टर है वो आपकी अपनी किडनी ठीक नहीं कर पा रहा, बाहर की लगी हुई किडनी वो कैसे ठीक हो? आप तो बॉडी को मेंटेन कर रहे हो। अगर आप किसी का पानी भरा हुआ है, किसी को कोई बहुत ज़्यादा समस्या है तो Dialysis करा लिया ठीक है, बॉडी को मेंटेन कर लिया, लेकिन लंबे समय तक Dialysis पर अगर निर्भरता रहती है तो वो शरीर के लिए नुकसानदेह होता है।
ओके। तो जिस तरह से आपने बताया मतलब एक प्रकार से यहाँ ट्रीटमेंट नहीं है, तो अब आप मुझे ये बताइए फिर ayurveda में क्या ट्रीटमेंट है?
देखिए ayurveda में हम G F R glomerular filtration rate को बढ़ाने पे काम करते हैं, जी एफ आर इंक्रीज करने पे काम करते हैं। ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होता है किडनी एक मिनट में कितना छान रही है। अब ऐसे जब पेशेंट आता है तो हम इसका टेस्ट कराते हैं जिसे कहा जाता है रीनल स्कैन डी टी पी है। वो हमने टेस्ट कराया, फिर तीन चार महीने बाद उसे रिपीट कराते हैं रीनल स्कैन डी टी पी, देखा जाता है बिफोर कितना था, आफ्टर कितना था, क्या क्या चेंजेस आए उसको, वो हमारे सामने रहता है।
हम्म। हम्म।
और उसको जी एफ आर जो है वो ग्रेजुअली उसका इम्प्रूव भी होने लग जाता है बहुत से पेशेंट्स का।
ओके।
अगर वो लग के फॉलो करते हैं, डाइट, मेडिसिन, गाइडलाइंस, एक्यूप्रेशर, योग, सब चीज़ें फॉलो करते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट्स नज़र आते हैं।
ओके।
किसी भी आयुर्वेदिक चिकित्सक के पास जाके आप अगर अच्छे से ट्रीटमेंट कराते हैं तो बहुत अच्छे आपको रिजल्ट्स नज़र आते हैं।
ओके। तो मतलब कहीं ना कहीं ये चीज़ क्योर हो सकती है।
देखिए ग्रेजुअली चेंजेस नज़र आते हैं, डिपेंड करता है, अगर वो क्रेटिनिन दो पे आ रहा है तो जल्दी रिजल्ट आएंगे। हजारों की संख्या में ऐसे पेशेंट्स हैं जिनको रिजल्ट आए हैं। हमारे यूट्यूब चैनल पर उनकी वीडियोस भी उपलब्ध है, जिनको बिफोर और आफ्टर की रिपोर्ट्स भी उपलब्ध है कि किस किस प्रकार से उनकी बिफोर थी, किस प्रकार से उनकी आफ्टर थी, सारी अलग अलग लैब्स की रिपोर्ट है। हम कभी भी किसी पेशेंट को नहीं कहते कि आप मेरे आसपास की लैब से जांच कराओ, आप जहाँ रहते हो वहाँ जांच कराओ, वहाँ पे देखो आपकी क्या बिफोर थी और क्या आफ्टर है, आपको चेंजेस नज़र आएंगे।
ओके। ऐसे लोग भी आपकी मतलब लिस्ट में हैं कि जिनका आपने Dialysis बंद करा दियो, पहले उन लोग कहीं ट्रीटमेंट ले रहे थे, Dialysis चल रहा था, क्योंकि कहते Dialysis एक बार चालू हुआ तो वो तो फिर पूरी कंटिन्यू कहानी है। तो ऐसे लोग आपके पास आए हों और आपने बिल्कुल ठीक कर दिया हो, Dialysis भी बंद हो गया हो और चीज़ें सब क्योर में हो गई हो।
बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनका Dialysis चल रहा था, लेकिन Dialysis अब उनका नहीं चल रहा है।
जी।
सप्ताह में दो बार करा रहे थे, सप्ताह में तीन बार करा रहे थे, वो Dialysis जो है वो लंबे समय से करा रहे थे, लेकिन अब नहीं करा रहे। ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनको Dialysis बोल दिया गया था, ट्रांसप्लांट बोल दिया गया था, या क्रेटिनिन बढ़ रहा था, उनका इम्प्रूवमेंट आई है।
हाँ। अच्छा, एक चीज़ ये पूछना था कि मतलब आप हमारे व्यूअर्स के लिए घर के लिए कुछ ऐसी आयुर्वेदिक रेमेडी बताएं जिससे वो मतलब अपने kidney को हेल्दी रख सकें और इसको अच्छे से डिटॉक्स कर सकें।
देखिए, जिनको kidney की समस्या है वो पुनर्नवा और गोखरू का काढ़ा बना के 400 ml पानी में मिक्स करके उसको उबाल के 100 ml करके दिन में दो बार ले लें।
जी।
तीन महीने में बहुत अच्छे इम्प्रूवमेंट्स आपको नज़र आ जाएंगे।
हम्म।
घर बैठ के आप पुनर्नवा और गोक्षरू का काढ़ा बना के ये आप लेना शुरू कीजिए तीन महीने तक लगातार। साथ में खाने पीने का बेसिक परहेज रख लेंगे, नमक को कम करेंगे, पोटेशियम को कम करेंगे, सोडियम को कम करेंगे, प्रोसेस्ड खाना बंद करेंगे, बेसिक परहेज रखेंगे, प्रोटीन की जितनी आवश्यकता है उतनी लेंगे।
हम्म। ओके।
बिल्कुल कम नहीं करना प्रोटीन, लेकिन एक्सेस भी नहीं करना प्रोटीन। प्रोटीन को लेके बहुत भ्रांतियाँ होती है पेशेंट के मन में, तो प्रोटीन का सेवन उतना किया जाए जिससे शरीर में वीकनेस भी ना आए, लेकिन शरीर में ओवरडोज भी ना हो।
नहीं तो आपके हिसाब से एक सही रिक्वायरमेंट क्या है प्रोटीन?
kidney पेशेंट के अंदर, kidney पेशेंट्स के अंदर, kidney पेशेंट्स की बात कर रहा हूँ मैं, वहाँ पे प्रोटीन इतना लिया जाए जितना उसके अंदर वीकनेस भी नहीं आ रही और जिस पे उस पर दिक्कत भी नहीं हो रही।
ओके। हम्म। ओके।
जो हेल्दी लोग हैं वो kidney को स्वस्थ रखना चाहते हैं तो उनके लिए सबसे बड़ी चीज़ होती है एक ऐसी चीज़ जिसके अंदर एडल्ट्रेशन इंसान, शैतान इंसान भी करना चाहे तो वो कर नहीं सकता।
हम्म। हम्म। ओके।
दूध में मिलावट हो सकती है, घी में मिलावट हो सकती है, रोटी में, आटे में, चावल में, जो सोचो मिलावट हो सकती है, लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसमें मिलावट हो ही नहीं सकती और वो kidney के लिए अमृत है, वरदान है, संजीवनी है kidney के लिए।
हम्म। हाँ, क्या है?
वो है नारियल पानी। अगर नारियल पानी का सेवन हेल्दी लोग करें, kidney के रोगी नहीं करें, kidney के रोगी को नारियल पानी नुकसान देगा। जो हेल्दी लोग हैं वो नारियल पानी का सेवन करें तो उनकी kidney जो है वो स्वस्थ रहेगी।
हाँ।
डायूरेटिक का काम भी करता है, इलेक्ट्रोलाइट्स भी बनाता है बॉडी में, और दुनिया भर के और ऑर्गन्स को भी फ़ायदा करता है नारियल पानी। यूरिन भी खुल के आता है उससे। जब हम पानी पीते हैं तो देखते हैं वो हमारा एसिडिक नहीं होता, यूरिन जब निकलता है वो एसिड हो जाता है।
हम्म।
पानी न्यूट्रल होता है, पीएच नॉर्मल होता है, क्योंकि जब हम पानी पी रहे हैं वो साथ में गंदगी लेके निकलता है यूरिन के फॉर्म में, उसका पीएच चेंज हो जाता है।
ओके। हम्म।
तो ये अगर नारियल पानी हम दिन में एक बार स्वस्थ व्यक्ति रोज़ पिए तो उसको सत्तर परसेंट तक बीमारियां होने की संभावना कम हो जाएगी।
ओके।
इतना फायदा करता है नारियल पानी हमारे शरीर के लिए, वरदान है नारियल।
एक्चुअली अभी मैं आपसे प्रोटीन पे बात करने वाला हूँ, लेकिन मेरे को ये याद आ गया आपके नारियल पानी वाले वर्ड से, पानी को लेके। जैसे अपने यहाँ बताया गया कि पानी को पीना है, रेगुलर बेस पे पीना है, लेकिन इसके लिए अलग-अलग चीज़ें फैक्ट्स आते रहते हैं इंटरनेट में कि भाई इसकी ये क्वांटिटी होनी चाहिए डे में, या इसको ऐसे पीना है, इसका तरीका ये है, ये गलत है। तो आपके हिसाब से सही तरीका और सही क्वांटिटी पानी पीने की क्या है?
देखिए, पानी जो है वो पहले हम बताते हैं तरीका। तरीका पानी को आपने हमेशा बैठ के पीना, खड़े होके नहीं पीना है, क्योंकि पानी जब हम बैठ के पीते हैं तो ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो पेट में आ जाता है, खड़े होके पीते हैं तो नाभि से पेट से वो हिल जाता है।
ओके।
पानी को बैठ के पीजिए, पानी भी पचता है। पानी को हमेशा जब भी पियेंगे सिप सिप करके पियेंगे, घूट घूट करके पियेंगे, गटागट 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 नहीं पीना है। पानी को आप ऐसे पियेंगे जैसे आप गर्म दूध को पी रहे हो, क्योंकि जब आप आराम आराम से पानी पीते हो तो पानी के साथ सलाइवा मिल के जाता है जो कि अल्कलाइन होता है, क्षारीय होता है, और हमारे पेट में एच सी एल होता है, एसिड होता है।
हम्म।
तो जब ये अल्कलाइन बेसिक क्षारीय एसिड से मिलता है तो वो न्यूट्रल हो जाता है, तो न्यूट्रल हो जाता है तो पीएच नॉर्मल हो जाता है, वात पित्त कफ जो है वो शरीर के नॉर्मल हो जाते हैं। जैसे संसार को सूर्य चंद्रमा वायु चलाते हैं, हमारे शरीर को वात पित्त कफ चलाते हैं। ये बहुत पावरफुल सूत्र है बीमारियों से बचने का। थूक सलाइवा पानी के साथ अंदर जा रहा है।
ओके।
पानी को जब भी पियेंगे पानी को ग्लास से पियेंगे, बॉटल से नहीं पियेंगे। ये हो गया पानी का तरीका। अब पानी को कितना पीना है ये भी बात करते हैं।
हम्म।
बहुत से लोगों को कंफ्यूजन रहती है पानी कितना पिए। पानी को कोई हम लिमिट नहीं बांध सकते। आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है। अपने यूरिन की कंसिस्टेंसी का देखिए। अगर यूरिन आपका येलो आ रहा है तो आप समझ लीजिए पानी को आप कम पी रहे हो। डार्क येलो आ रहा है पानी को आप कम पी रहे हो।
हम्म।
पानी ज़्यादा भी नहीं पीना, ज़्यादा पानी भी नुकसान देगा, पानी कम भी नहीं पीना, ठीक मात्रा में पीना। यूरिन आप चेक करते रहो, जब आ, जब आप करने जाते हो तो उसका कलर देखो, वाइट होना चाहिए या लाइट येलो होना चाहिए, मतलब आप ठीक मात्रा में पानी पी रहे हो।
हम्म। हम्म।
रोज़ नई रिपोर्टों के अनुसार मुझे कोई पेशेंट मिला, वो कहता है मैं पाँच लीटर पानी पीता हूँ, कोई कहता है मैं सात लीटर पानी पीता हूँ। मैंने कहीं देख लिया, कोई यूट्यूब पे आके ज्ञान दे गया, कोई रील में आके ज्ञान दे गया कि ज़्यादा पानी पीना चाहिए।
हम्म।
मुझे लगता है जितने भी हेल्थ इन्फ्लुएंसर्स हैं उनका सबको बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए, नहीं तो उन लोगों ने बहुत बढ़िया से ठान लिया है कि जो देश की आबादी है उसमें से बहुत से लोगों को यमराज के पास पहुंचाने का। कुछ भी आके बता रहे हैं, कुछ भी आके बोल रहे हैं।
हाँ।
हर चीज़ को स्टैंडर्डाइज तरीके से आयुर्वेद सिद्धांतों का ज्ञान है। आप आयुर्वेद का नाम लेके कुछ भी बोलने लग जाते हैं, कुछ भी बताने लग जाते हैं, जिसका कोई सर पैर नहीं होता।
हम्म।
आयुर्वेद को बदनाम करते हैं ऐसे आप कुछ भी बता के। तो मेरे हिसाब से बहुत सारी चीज़ें सिद्धांतों के अनुसार और आयुर्वेद के अनुसार चलें।
तो सही क्वांटिटी क्या है?
आपके शरीर के गंदगी बाहर निकल रही है तो वही सही क्वांटिटी है। आपके शरीर का यूरिन का कलर जो है वो वाइट आ रहा है या लाइट येलो आ रहा है, दैट मीन्स आप ठीक पानी पी रहे हैं।
मतलब बस इसी चीज़ से हमें मेजर करना है।
पानी पीने का हाँ ये सबसे बेस्ट तरीका है।
ओके।
दो लीटर भी सूट कर सकता है किसी को, ढाई भी कर सकता है किसी को, तीन भी कर सकता है किसी को, डेढ़ भी कर सकता है।
ये बात आपने सही कही, मतलब ये सबकी अपनी बॉडी के हिसाब से ऑब्वियस है कि मतलब ये नहीं कि तीन लीटर ही पीना है या पाँच लीटर ही पीना।
बॉडी टू बॉडी वेरी कर, बिल्कुल ऐसा कुछ आप लिमिट नहीं कर सकते। किसी की कोई गर्म देश में रह रहा है, कोई ठंडी जगह पे रह रहा है, कोई किसी की हाइट कम है, किसी की हाइट ज़्यादा है, कोई एसी में बैठा है, कोई बाहर जो है वो पसीने में काम कर रहा है।
हम्म।
सबकी पानी की रिक्वायरमेंट अलग है, सबके लिए अलग अलग रिक्वायरमेंट्स है।
बिल्कुल सही। तो ये कहीं ना कहीं हमारी बॉडी हमें खुद बताएगी, सीधी बात ये है।
बॉडी खुद बताए,
बॉडी को मतलब स्टडी करो, समझो और उस हिसाब से चीज़ों को खाओ पियो, यही आयुर्वेद है।
बिल्कुल आपकी बॉडी आपको हर चीज़ के लिए सिग्नल देती है, आपकी बॉडी बताती है आपकी कोई प्रॉब्लम होने वाली है या कोई दिक्कत हो रही है।
हाँ।
हम इंसान ही नहीं समझ पाते, या फिर हम गूगल पे देखने लग जाते हैं जहाँ पे हर दूसरा सिम्टम जो है वो कैंसर का नज़र आता है, घबरा जाते हैं।
ओके।
घबराना भी नहीं होता। थोड़ा सा अगर आयुर्वेद का शिक्षा जो है वो हमारे स्कूल में पढ़ाई जाए, बताया जाए क्या खाना है क्या पीना है, तो मैं आपके माध्यम से अनुरोध करना चाहूँगा कि सरकार इसे स्कूल के करिकुलम में डाले, जहाँ बताया जाए कि आयुर्वेद किस तरीके से लाभदायक है।
हम्म।
जो हमारी जीडीपी पे एक्स्ट्रा दबाव पड़ता है, जो बीमार लोग हो जाते हैं, वो जीडीपी में दबाव कितना सारा बचेगा अगर सही खाना पीना, सही समय पे उठना की इम्पोर्टेंस पता चल जाए सभी लोगों को।
हम्म। ओके सर, अब मैं वापस प्रोटीन में आता हूँ। हमारे यहाँ फिल्म इंडस्ट्री में एक एक्टर है आयुष्मान खुराना, उन्होंने बोला था कि जो लोग वे प्रोटीन लेते हैं तो कई बार ये होता है कि ये बहुत समय तक नहीं पचता है, मतलब सालों साल भी बॉडी में रहता है, डाइजेस्ट नहीं होता, तो क्या ये सही है?
देखिए, आप एक इनऑर्गेनिक फॉर्म में प्रोटीन ले रहे हैं, आपके शरीर जो है वो पंच महाभूतों से बना, वात पित्त कफ से बना है, सात धातुओं से चलता है, पांच वायु से चलता है, प्राण अपान समान व्यान और उदान, बहत्तर हजार नाड़ियों का कॉम्बिनेशन है।
जी। हम्म। हम्म।
आपके शरीर में जो भी आप केमिकल ले रहे हो, जो भी आप ऐसी इनऑर्गेनिक चीज़ ले रहे हो, वो आपके शरीर में कैसे बचेगी एकदम से।
हम्म।
जो लोग प्रोटीन के लिए एनिमल प्रोटीन लेते हैं, एनिमल फैट लेते हैं, उसके अंदर एसिड ओवरलोड जाता है। हमारे शरीर को दुगनी तिगुनी मेहनत करनी पड़ती है उसे पचाने के लिए, क्योंकि एसिड जो है वो उसके साथ जाता है, एसिड ओवरलोड हो जाता है शरीर।
हम्म।
अब आप जो प्रोटीन डब्बे की फॉर्म में ले रहे हो वो प्रोटीन तो और भी ज़्यादा खतरनाक है,
हम्म।
क्योंकि वो प्रोटीन आपके शरीर में जाके बहुत सी बार पचता ही नहीं है।
सही।
लंबे समय तक नहीं पचता,
हम्म तो ये नुकसान भी करता हूँ।
नुकसान देगा ही देगा। कोई भी चीज़, कोई भी चीज़, कोई भी चीज़ जो हमारे शरीर में जाके पच नहीं रही है, वो क्या बनाएगी?
और किडनी को तो देगा ही क्योंकि पच नहीं रहा है। ओके। हाँ।
वो अनडाइजेस्टेड फूड बनाएगी, वो आम बनाएगी। वो आम अनडाइजेस्टेड फूड 107 बीमारियों का कारण है। 107 बीमारियां। जो हम खाना खा रहे हैं वो हमारे शरीर को पचना चाहिए ना। रस, रक्त, मांस में अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये धातुओं का निर्माण होता है।
हम्म।
ये धातुएं हमारे शरीर से बनती है जो हम खाना खाते हैं, फ्यूल हम जो देते हैं। बहुत से लोग क्या करते हैं आजकल जो है वो फूडी, हम फूडी हैं, हम जो है ना, हमें जो अच्छा लगता है हम खाते हैं, हमें जब अच्छा लगता है हम खाते हैं, हमें जहाँ अच्छा लगता है हम खाते हैं। फिर चल रहे हैं रास्ते में, अरे नया रेस्टोरेंट खोला है चलो खा ले। ना खाने का टाइम सेट है, ना खाने का आ, क्या खाना है वो सेट है, लेकिन खाना है बस, वो खाने के लिए जी रही है।
हम्म।
जबकि आयुर्वेद में क्लियर और स्पष्ट बताया गया है कि खाना जो है वो आपको जीने के लिए,
ओके।
जीने के लिए आपको खाना एक प्रकार का फ्यूल है हमारी बॉडी के लिए, सात धातुओं का निर्माण करता है, हमारे शरीर को चलाता है।
बहुत से लोग आयुर्वेद में ये भी मानते हैं कि मतलब कम खाना खाना, अन्न कम खाया जाए और रॉ चीज़ें ज़्यादा ली जाए जो प्राकृतिक है, तो एनर्जी ज़्यादा रहती है बॉडी में। तो ये भी मतलब मैटर तो करता ही होगा कि मतलब जो लोग बहुत सारा रोटी दाल चावल खाते कहीं ना कहीं ये आलस देता है, लेजीनेस।
जी बिल्कुल, देखिए क्या होता है, खाने पीने का ना हमें सेट फॉर्मेट बनाना है। जितना हो सके रॉ खाना खाएंगे, जितना उसे नेचुरल फॉर्म में खाएंगे, पंच महाभूतों की फॉर्म में, उतना अच्छा है। लेकिन अगर हम शहरों में रह रहे हैं और अगर हम सिर्फ पैकेज और डब्बे बंद चीज़ें भी कम कर दे खाना, और हम जो बाहर pizza, burger, non veg, hot dog, cold dog, ये सब भी कम कर दे, तो भी काफ़ी हद तक जो है शरीर में इम्प्रूवमेंट आती, तब भी काफ़ी हद तक आपका शरीर जो है वो स्वस्थ हो जाएगा।
ओके।
देखिए हवा प्रदूषित है, जल भी काफ़ी हद तक प्रदूषित है।
हम्म।
हम जो अवॉइड कर सकते हैं वो खाना पीना अपना ठीक कर सकते हैं जो हमारे हाथ में है, हमने वो कर दिया। नॉन वेज जो है हमें किसी भी तरीके से फ़ायदा नहीं,
ओके।
नुकसान नहीं देगा।
हम्म।
मांस खाने से मांस बढ़ता है, मांस धातु बढ़ेगी।
हम्म।
तो जितना हो सके, लेकिन कुछ ऐसे जगहें होती हैं जहाँ पे अवेलेबल नहीं होता नॉन वेज, जैसे एंटार्क्टिका है, वहाँ पे उनको उनकी खाना मजबूरी है, लेकिन जहाँ पे ऑप्शंस हैं, अवेलेबल है, तो मुझे लगता है जितना हो सके नॉन वेज को हमें अवॉइड कर।
ओके सर, एक लास्ट क्वेश्चन कि एज एन आयुर्वेदिक डॉक्टर आप ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो लाइफ में कभी नहीं करना चाहेंगे?
देखो मैं तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो आयुर्वेद के अनुसार अगर बात करें तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं।
हाँ, लेकिन कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता दीजिए कि मतलब हर इंसान को पता रहे कि ये तो भाई नहीं करना है।
देखिए कोई भी चीज़ जिसके बॉडी हमारे आदी हो रही है, जिसके हमें जिसके हमें आदत पड़ रही है शरीर को, वो हमारे शरीर के लिए नुकसान देती है, वो हमें अवॉइड करनी चाहिए।
अब आप समझ लीजिए इसमें क्या क्या आ गया। इसके अंदर आ गया आपका शराब आ गया, नशा करना, जाते ही बीपी जो है वो बढ़ने लग जाता है, लीवर के लिए नुकसान देती है, kidney के लिए नुकसान देती है। कई लोग एक हाथ में ग्लास लेके एक सिगरेट लेके शुरू हो जाते हैं, सिगरेट नुकसान देती है। जब आप शराब और सिगरेट साथ में ले लेते हो तो आपके सबसे ज़्यादा घातक हो जाती है।
हम्म।
निकोटिन जो है वो हमारे ब्लड तक चला जाता है जब हम दोनों चीज़ें मिक्स करके ले रहे होते हैं। 140 130 तक भी हमारी जो है हार्ट रेट, पल्स रेट जो है वो चली जाती है। तो ये देखने वाली बात है कि ये सारी चीज़ें हमें अवॉइड करनी है। जिस भी चीज़ का हमें नशा हो रहा है, नॉन वेज का सेवन नहीं करना है और साथ साथ जो है हमें जंक फूड का प्रयोग जो है वो अवॉइड करना है। जितना भी जंक है, मैदा है, ये हमारे इंटेस्टाइन में जाके चिपक जाता है।
जी।
चिपकने के कारण क्या होता है, वो हमारे शरीर से निकलता नहीं है।
हम्म।
कुछ हमने अन्न खाया को कुछ निकल जाता है, कुछ डाइजेस्ट हो जाता है, कुछ चिपक जाता है। तो चिपक जाता है आधा, और जब वो चिपक जाता है तो और खाने को भी डाइजेस्ट नहीं होने देता।
हम्म।
तो हमें मैदा जो है वो अवॉइड कम से कम खाना है या बिल्कुल नहीं खाना है। एक और चीज़ जो सभी व्यूअर्स के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है भोजन अंते विषम वारी, यानी कि भोजन के अंत में विष समान है वारी, यानी पानी। बहुत से लोग क्या करते हैं, पानी लिया, खाना खाया, पानी पिया, खाना खाया, पानी पिया, खाना खाया, पानी पिया, आदत पड़ गई है उनको।
बिल्कुल।
जिस प्रकार हमारे शरीर में अग्नि होती है, जठर अग्नि, जिस प्रकार खाने को बनाने के लिए अग्नि का प्रयोग होता है, खाने को पचाने के लिए अग्नि का प्रयोग होता है, जिसे जठर अग्नि कहते हैं।
हम्म।
जठर अग्नि जो होती है वो हमारे शरीर में खाने को पचाती है।
हम्म।
तो जब हम पानी पीते हैं तो वो जठर अग्नि मंद हो जाती है। मंद होने के कारण अनडाइजेस्टेड फूड रह जाता है और अनडाइजेस्टेड फूड रहने के कारण वो बीमारियों का कारण बनता है। एक और चीज़ जो सभी व्यूअर्स को उठ के सबसे पहले सुबह करनी चाहिए वो है भगवान का शुक्रिया करना, शुक्राना करना। जो लोग ये करते हैं वो कभी भी डिप्रेशन का शिकार नहीं होते, डिमेंशिया का शिकार नहीं होंगे, पार्किंसन का शिकार नहीं, क्योंकि आपका फोकस किस पे है कि आपके ज़िंदगी में आज क्या है उस पे है।
हम्म।
अगर आप ये कर, आपके ज़िंदगी से क्या चला गया उस पे आपका फोकस नहीं।
सही है।
तो भगवान का, अपने इष्ट देवता का शुक्राना जो है वो सुबह उठ के ज़रूर हमें करना चाहिए।
ओके।
दूसरी चीज़, सुबह उठने के बाद हमें क्या करनी चाहिए? बहुत से लोग उठते हैं हड़बड़ी में उठ जाते हैं, जल्दी जल्दी उठाना शुरू कर देते हैं। तो वो हड़बड़ी और जल्दी उठना जो है वो शरीर को नुकसान देता है। उठे तो राइट करवट लेके उठे।
हम्म।
राइट करवट क्यों लेनी है? क्योंकि जब हम सो रहे होते हैं तो हमारे ब्लड का फ्लो जो होता है वो एक तरीके से विश्राम होता है, हार्ट रेट जो है वो कम होती है, ब्लड भी रेस्टिंग स्टेज में होता है। जब हम लेफ्ट उठते हैं तो हार्ट पे जोर पड़ता है, राइट उठते हैं तो वो सूर्य नाड़ी पे आता है और डाइजेस्टिव सिस्टम भी हमारा स्ट्रांग होने लगे। तो राइट करवट लेके उठे। एक हमारी सूर्य नाड़ी है, एक हमारी चंद्र नाड़ी है।
जी।
आपके व्यूअर्स में भी बहुत से लोगों को पता होगा। तो सुबह हमारी एक ही नाड़ी चल रही होती। अब आप उठ गए हो, पैर नीचे कौन सा रखना है, जोन सी नाड़ी चल रही है, आप वो पैर नीचे रखिए पहले।
चल रहे।
मान लीजिए राइट नॉस्ट्रिल से ज़्यादा सांस आ रही है, लेफ्ट से कम आ रही है, तो राइट पैर नीचे रखिए, ग्राउंडिंग एनर्जी जो है वो आ जाती है, बॉडी जो है वो एकदम से एनर्जाइज हो जाती है अगर आप ऐसा करते हैं।
हम्म। ठीक सर।
दस मिनट का मेडिटेशन अगर कर लिया तो बहुत, जिस प्रकार मेडिटेशन को अगर हम सिंपल शब्दों में बताएं तो ये वैसे ही है जैसे आप लकड़ी को काटने से पहले कुल्हाड़ी को शार्प करते हैं, एक्स को शार्प।
ओके।
पूरे दिन आपका जो है बढ़िया जाएगा, मेंटली स्ट्रांग जाएगा अगर आपने दस मिनट का मेडिटेशन कर लिया और पाँच मिनट का प्राणायाम कर लिया।
हाँ।
वो प्राणायाम से पांच वायु तो बैलेंस हो ही गई, साथ साथ बहत्तर हजार नाड़ियों में भी आपकी चेतना आ जाती।
हम्म।
जो एक्सरसाइज करते हैं जिम में जाके वो मसल्स के लिए अच्छा, जब हम प्राणायाम करते हैं वो हमारे ऑर्गन्स के लिए अच्छा है, हमारे पूरी बॉडी के लिए अच्छा है, इंटरनल भी और एक्सटर्नल।
ओके सर, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय निकाला एक बार फिर आपको, और मुझे लगता है कि आज का ये पॉडकास्ट हमारे व्यूअर्स के लिए तो बहुत हेल्पफुल होने वाला है। नमस्कार।
Thank you.